रामगोपाल के शरीर में 35 छर्रे लगे हुए थे। हत्या से पहले उसे तड़पाया गया था, नाखून उखाड़े गए, रामगोपाल को करंट भी लगाया गया। तो जो लोग ये कह रहे थे कि वहां पर झड़प हुई थी और अचानक गोली मार दी, उनके लिए उनके मुंह पर यह पोस्टमार्टम रिपोर्ट तमाचा है। क्यों?
मित्रों नमस्कार। मित्रों, मेरे मन में बहुत असमंजस था कि मैं आपको ये वीडियो दिखाऊं कि ना दिखाऊं, लेकिन फिर मैंने सोचा कि आपको ये वीडियो दिखाना पड़ेगा। वीडियो दिखाना बड़ी मजबूरी है, और मजबूरी इसलिए है कि एक तरफ तो बहराइच के अंदर एक हिंदू युवक गोपाल मिश्र को मॉब लिंचिंग करके, तड़पा करके, बेरहमी से, क्रूरतापूर्ण तरीके से मारा गया, और इसके बाद वहां पर जो मौजूद मुस्लिम समाज है, जो इस्लामी समाज है, वो जा करके जितने भी रिपोर्टर्स हैं वहां पे उनके सामने जा करके आंसू बहा रहा है, ड्रामे कर रहा है, विक्टिम कार्ड खेल रहा है। और जितने भी तमाम न्यूज चैनल्स हैं वो इन सारे के सारे विक्टिम कार्ड्स को बाकायदा उनको दिखा रहे हैं बार बार, और कोई सच नहीं बता रहा। इसीलिए मैं इस पूरे के पूरे वीडियो को दिखा रहा हूं आपको, जो कि एक कोई भारत समाचार है उसका वीडियो है, और उसके पत्रकार ने वहां पे जाकर किस तरह की ड्रामेबाजी पूरी रिकॉर्ड की है। लेकिन मैं इस पर यह लिख के चला रहा हूं कि यह पूरी तरह से झूठ है, ड्रामा है। एक हिंदू युवक की मॉब लिंचिंग के बाद विक्टिम कार्ड कोई कैसे खेल सकता है जिसने हत्या की है, लेकिन विक्टिम कार्ड खेला जा रहा है। जरा देखिए ये वीडियो एक बार।
उस दिन ये हुआ था कि यहाँ से इधर से जब मूर्ति आई है, फिर वहाँ जमा हो गई है, और फिर उधर तिनकाना रेवा से मूर्ति आई है, वो जमा हो गई है। फिर यहाँ से सब जब वहाँ जमा हो गई है, कम से कम दो तीन घंटा गाली वाली कैसे लगाई दी ने। तो जब वहाँ पे मना किया गया कि गाली वाली कैसे न लगाओ, बाकी चाहे जो लगाओ, मदीना मक्का का क्यों लगा रहे हो, हमारा लोग का भी धर्म है, हम लोग कुछ नहीं कह रहे हैं। तो उन लोग मारे दौड़े।
अच्छा।
जब वो मारे दौड़े तो इधर से सारे बनिया हुआ पहुँचे तो सारा झंडा गिरावे लगे, नोचे लगे, सारा मस्जिद का झंडा नोच डालिन। तो हम लोग कहें मस्जिद जी की हो खुदे देखे, हम लोग अपना घर बचाई। फिर जब उन लोग मस्जिद से उतरे तो एक सबलू है जहाँ पे यहाँ गोली चली रहा है, वो झंडा उखाड़िस, रेलिंग से उधा गिराई लीस, फिर उसका पैर से वो गूंजता है, उसके पास लाइसेंसी बंदूक रहा है, मार दी।
अच्छा।
हाँ, मारे के बाद में इधरे उनके बगल में बेचू तिवारी का घर है, और इस तरफ भी उनका है कलवार का घर। बस यही छत से सब पहुँचे ओकर लाद के नीचे उतार लाए और फिर बहुत बुरी तरीके से बवाल की।
अच्छा यानी मतलब जो गोली जिसको मारी गई राम गोपाल मिश्रा जो ये बताया जा रहा है कि गोली ये बताया जा रहा है कि गोली जो है मतलब वहाँ जो अब्दुल हमीद का मकान है वहाँ से मारी गई।
हाँ। हाँ वही छत पे छत पे गोली मारा उसने।
इसमें कितनी सच्चाई है?
जब वो झंडा गूंज रहा था तोड़कर तो उसने मारा गोली लड़के ने।
हाँ। अब्दुल हमीद।
अब्दुल हमीद का लड़का।
अच्छा मारे।
हाँ मार दिया गोली। फिर उनकी बहन माता का सब सारे घुस गए अंदर।
हम्म।
उनकी बहुत बुरी तरीके से दुर्दशा किया है। अब वो काहे वाला नहीं है साहब। तब वो गोली चलाई ने बहुत मजबूर हो गए हैं। उनके घर के पीछे आग लगाई दीन आगे पूरी दुकान बार दीन आप जाके के देख लो।
हम्म।
जौन हालत की है कि बताए वाला नहीं।
अच्छा वीडियो भी एक आया है जिसमें दिखाई दे रहा है कि जो आप लोग का झंडा है उसको हटाया जा रहा है।
सारा झंडा का वीडियो हमारे सब बच्चों के पास है, मगर वो सब लड़के पुलिस के डर के मारे भाग गए। सब दरवाज़ा यहाँ जितना मोहल्ले में घर है, सब दरवाज़ा टूटा। और बनिया और पुलिस वालों को मार रहे थे।
अच्छा तो क्या ये भी लगता है कि पुलिस की तरफ़ से लापरवाही बरती गई फोर्स होनी चाहिए थी जो नहीं लगाई गई या मौके पे जो उनको स्टैंड लेना चाहिए था नहीं लिया गया कदम नहीं उठाया गया?
सब लापरवाही। जो पुलिस वाले हमारे थाने हरदी के थे, वो बहुत ज़्यादा रोक रहे थे।
हम्म।
बहुत ज़्यादा, मगर वो तादाद कम रहा है। की वजह से <coughs> मारी उन्होंने लोग का।
पुलिस वालों को भी?
<coughs> पुलिस वाले मारी ने वो भाग गए।
अच्छा।
और और सबके पास त्रिशूल, बेरू और बड़े मोटे मोटे राड।
हम्म।
बहुत खराबी की ने कोई मुसलमान आवाज़ नहीं उठाई से जौन की ने वो नहीं कर गए। और फिर हमरे घर के बच्चे पकड़ के ले गए।
पुलिस वाले पुलिस वाले बाद में आए थे जब ये आगजनी आगजनी सब की गई उसके बाद पुलिस वाले आए थे आप लोग?
जब हमरे सब बच्चे इधर से गए हैं पचास साठ, तब वहाँ से जब उन लोग भागे हैं,
हम्म। हम्म।
तब पुलिस आई है।
अच्छा।
हमें लोग का मारे के लिए। हमें लोग का खरीद के इधर उधर कर दी ना। तब उन लोग चले गए हैं।
हम्म।
फिर सुबह उधर से पूरा गाँव बटोर के लाए हैं। पूरा फोकस चले आए हैं। प्रधान विधायक का लड़का साथ में रहे। तक इधर से सब आए हैं हिंदू। वो गली में सब घर तोड़ीन है, टंकी गिराई दीन है, तब उधर सब तोड़ फोड़ की है। तो चारी अलंग के हिंदू इन लोग बटोरे रहे।
अच्छा, पुलिस के अधिकारी कह रहे हैं, जो यहाँ के एसपी हैं शुक्ला, वो ये कह रहे हैं कि हमने सारे इंतजाम किए थे, कहीं हम पुलिस की तरफ से कोई लापरवाही नहीं।
जो पहले पुलिस थी हरदी थाने की, वो रोक रहे थे, मगर उन्हों को भी मारा उन लोगों ने। तो वो एक किनारे हो गए। जब वो एक किनारे में हैं, तब बच्चे यहाँ से गए हैं, या तो उनका हमारा ख्याल है कोई को ज़िंदा न रखते।
हम्म।
हाँ।
यानी सीनियर जो अधिकारी हैं जिनको स्टैंड जो कदम उठाने चाहिए थे वो नहीं उठाए गए।
कोई कुछ नहीं, बिल्कुल उन्हें तो एकदम छूट दिए रहे। कोई ऐसा ना रहे कि कोई हेल्प बोल दे कि ऐसा मत करो, उनके सामने घर फूका जाता है।
अच्छा, अधिकारी कह रहे हैं कि हालात नियंत्रण में है, सब कुछ सही है, यहाँ सामान्य है।
भाई यही तो बात है, सरकार उनकी है चाहे हालात यही सही है कि मुसलमान चुपचाप बैठा है, जैसे चाहो वैसे नोचो, सब सही है।
मेरे साथ और दादा भी मौजूद है। दादा, जिस तरह के हालात हुए, जिस तरह की घटना हुई, आप क्या कहेंगे?
जो बेचू तिवारी के यहाँ जो है छत पे चढ़े थे राम गोपाल, इनको बेचू तिवारी का लौंडा खुद उतर कहे कि अब तुम बहुत हो हुआ उतर लो। तो कहें तुमने ये बात कह रहे हो, ये मुसलमान की तुमने ताबदारी लेते हो, तुम मुसलमान हो, तब उसके भाला मारिन है, तब पेट में तब तभी वो मर गया है।
अच्छा, ये किसने मारा भाला?
भाला मारिन उन्हें खाने वाले और रेहुआ वाले
उसको राम गोपाल।
राम गोपाल को
अच्छा, लेकिन वो गोली की बात आ रही कि गोली मारी गई?
गोली नहीं मारी गई है।
गोली नहीं मारी।
हाँ,
अच्छा, जिस तरह के हालात बने, क्या लगता है कि इसमें पुलिस की भी लापरवाही रही, जो फोर्स लगनी चाहिए थी, अधिकारियों को होना चाहिए था?
वो फोर फोर्स जो लगी थी सब जो गोलू कराए थे वो सब उन्हीं कर रहा है सब।
अच्छा,
जब गोलू ने कहा था वह उन्हें कर, कर, करते थे। वो खाली मुसलमान को मारते थे, हिंदू से कभी नहीं बोलना।
जो सीनियर अधिकारी हैं यहाँ की, जो एसपी हैं, महिला है, वो तो कह रही हैं कि सब सही रहा, सब हमने स्थिति सुधार ली है, अब कोई किसी को कोई खतरा नहीं, सब कुछ सामान्य हो गया यहाँ।
सम्मान जब उनने उनने दिए होते तो मुसलमान के कहीं जो है जब घर मकान तोड़ने लगे, फूकने लगे, झंडा नोचने लगे, तब वो लोग हमीकार भे। नहीं उनको पहले कोई बवाल नहीं रहा, ना वो बोलते थे, उनको कोई ज़रूरत नहीं है।
अच्छा,
तुम अपना परब कर लेते हो, हम अपना परब कर लेते हैं। हमने दो जने में तुम्हारा हमारा दोनों को बंटवारा नहीं है। तो आप जो है निर्णय उन्हीं की तरफ से रहा है, हमारे तरफ से कोई नहीं बोलने वाला रहा है। गोलू हो रहे कोई उन्हें खुद कहते थे कि जो है ये करो, ये उनकी मकान फूको, उनके घर फूको।
ये गोलू कौन है?
उनके विधायक का लड़का,
अच्छा,
सुरेश्वर विधायक का लड़का है, एक ही लड़का है।
तो क्या लगता है पुलिस कोई दबाव में भी काम कर रही है?
हाँ,
सब बजाय के जवाब।
किसके?
विधायक जी के फंड से होता है, हमारे लोगों के फंड में वो कभी नहीं बोलते हैं।
हम्म।
सरकार ऊँची नीचे से ऊँची तक उनकी सरकार है, हमारी लोग क्यों नहीं सुने? हमारे बच्चे आज तीन दिन से भूखे पड़े हैं।
अच्छा।
हाँ हमारे लोगों का चेहरा बदला हुआ है।
क्यों क्या खाने पीने के लिए कुछ नहीं है सब?
कोई व्यवस्था है साहब देखो घर कौन में पड़ा है।
तो आपने अधिकारियों से या प्रशासन से नहीं बोला क्योंकि सब तो आ जा रहे हैं।
हम लोग निकल रहे हैं तो मारा था खेदा था। राशन पानी ले जाओ।
अच्छा।
हाँ
अच्छा प्रशासन कह रहा था हमने राहत सामग्री पहुंचाई यहाँ जितने लोग हैं सबको।
कोई नहीं पहुँचा होता है
यहाँ आप लोग खाने पीने कुछ नहीं मिला।
कुछ नहीं मिलता है।
बच्चे भी भूखे हैं।
सब भूखे हैं। बच छोटे छोटे बच्चे वो दूध नहीं पाते क्या करें मर जाए।
रोज़गार
रोज़गार हम लोग देहात जाते थे फेरी करने।
नहीं जा पा रहे।
ना जाए भाई नहीं तो मारे जी पाँव हाथ टूट डाले जी।
क्या खतरा आप लोगों को?
हैं?
क्या खतरा है आप लोगों को?
हम हम लोगों का खतरा यही है कि सब बवाल हट जाए मालिक की मर्ज़ी से ऊपर वाला हटाए दे तो बहुत बेहतर है।
या, यानी अभी जो माहौल बता रहे हैं अधिकारी के सामान्य है अभी सामान्य नहीं है।
हम्म। धोखा दे के सब वो करिए।
मुसलमान के लिए कोई नहीं है।
तो बिल्कुल आप देखिए कि यहाँ पे ये इन लोगों का घर है और स्थिति यहाँ भी ऐसी है कि इनके पास अब खाने के भी लाले हैं, बच्चे भूखे हैं, रोज़गार जो इनका था वो भी छिन गया है क्योंकि ये गांव जाते थे, फेरी करते थे, उसके बाद अपने परिवार का जो है पालन पोषण करते थे। और यहाँ पे और भी लोग हैं। चाची कुछ आप बता रही थी, क्या हुआ बताइए।
हमरे दरवाज़ा काला है तुर गए हैं नहीं खोला है।
अच्छा।
और अकेली हैं लड़के हैं बम्बई में हैं।
कौन आया था?
यही पुलिस सब घर में भर भरा हुआ घुस गए।
अच्छा। हम्म।
हाँ दस बारह रहा का यहाँ तक का कीले मारी और सब खोल डाले।
हम्म।
हमका का है कपड़ा लेना हो ले लो हमरा।
हम्म।
और का है हमरी तकिया उल्टिन तो हमका हमरा पैसा धरा है पैसा ले लो।
हम्म।
और साहेब का कहें नहीं चाची पैसा ना लेबे हमरा जौन काम है।
हम्म।
मूल दरवाज़ा टूट गवा तो हम बहुत परेशानी काल से ड्यूटी दी है। कुत्ता और बकरी बच्चा साड़ सब जाए रहा इतनी मजबूरी अकेली हूँ बूढ़। कोई से
तो ये लोग करने क्या आए थे चाची?
हैं?
ये लोग करने क्या आए थे, क्या पूछ रहे थे?
कुछ नहीं एकदम से पिल के घर में।
हम्म। किसी को ढूंढ रहे थे?
हाँ एकदम। लड़के लड़कन के यहाँ ढूंढना तो ही है तो लड़के रहबे नहीं की हैं।
अच्छा।
हमरे बम्बई में रहा तो अकेली हूँ आदमी नहीं है।
हम्म।
तो अकेली बूढ़ घर में पकाई तो खाई थे बस और कुछ नहीं। कही थे कि रह दो कोई नहीं है मुल तोड़ डालें दरवाज़ा। अत्ता कर्रा दरवाज़ा की तोड़ डालें सब।
हम्म।
नहीं माने इतना
तो चची जो पुलिस के अधिकारी हैं यहाँ पे महिला एसपी हैं वो कह रही हैं कि हम सबको सुरक्षित माहौल दे रहे हैं किसी को कोई डरने की ज़रूरत नहीं।
हाँ हाँ। हाँ अरे तो हम ज़िंदगी में नहीं देखा रहा पुलिस के यहाँ तो डराए गए कापी की कप नहीं करी भैया। हाँ बहुत कापित रहा। बहुत अफसोस हो गया ये कि हमारा दरवाज़ा टूट डारी ये दहिया तो टूट डारी नहीं हो के रहा।
अच्छा चाची इतनी एज हो गई कभी जो इस तरह का माहौल यहाँ पे आप देखा क्या इससे पहले कभी रहा?
हाँ हाँ कभी नहीं रहा है कभी नहीं रहा। भाई गलती इनके लोगन की है।
हम्म।
गलती जब हमारे उनके झंडा तोड़िन और मना किहिन नहीं माने तब भाई मजबूर हो गए तब गोली चलाए देन। अति गलती ज़रूर भाई। मतलब जैसे तुम आए हो कोठे पर चढ़ी हो तो ज़रूर मिना करबे और मजबूर हो जेबे। तब है तो है नहीं ये बात है। वो दे वो
तो तो जो अधिकारी हैं चाची यहाँ के जो प्रशासन के अब उनसे क्या आप कहना चाह रही हैं? कुछ कहना चाह रही हैं कि ताकि आप लोग अच्छे माहौल में जी पाएँ?
अरे अधिकारी का करत हैं? कुछ कहत हैं कुछ नहीं दे वो बिटिया गई वहु दरवाज़ा दरवाज़ा सब तोड़ डारिन है।
हम्म।
ओके भाई के ले गए बंद कर दिन बहराइच बेगुनाह हाँ ले गए। कोई फेल में लड़का ना रहा ये सब जानत हैं। बेचारा पेट पालत रहा छह लड़की एक लड़का अब है। और आए दरवाज़ा तोड़ डारिन और पकड़ ले गया। क्या करें फिर?
अच्छा चाची लगता है कि जिस दिन ये घटना हुई है जब मूर्ति विसर्जन के लिए यहाँ से जा रही थी अगर फोर्स यहाँ पे पर्याप्त होती ज़्यादा होती तो ये ना होता?
हाँ हाँ। कुछ ना होता कुछ ना होता हाँ। मुल कुछ नहीं रहा मन मौजी अपना जाऊन जी चाहता उनके हिन भाई। हम्म। ऐसा है भैया कि यहाँ जास्ती बहुत के ना हिंदू बहुत जास्ती के हैं बहुत जास्ती के हैं।
हम्म।
और मुसलमान तनी दबत रहा। अरे दबे तब तो वो दे देखो सबका घर कुरिया फूक दें दरवाज़ा तोड़ दें तब तो ये सब करम भैया भवा। हाँ का और का बताई भैया?
तो चाची अब किस तरह की दिक्कतें हैं आप लोगों के सामने? कितनी समस्याएँ हैं? कौन कौन सी दिक्कतें आ रही हैं?
अरे बहुत दिक्कत है बहुत दिक्कत है कि आज दो तीन रोज से जब बाज़ार खुली नहीं है तो चटनी रोटी जो घर में आए वो खाई थे। जब खुलबे नहीं की तो कहाँ जाए?
तो प्रशासन और पुलिस तो कह रही कि बाजार भी खुल रही है सब सारी दुकानें खुल रही हैं सब सही है।
कहाँ खुली है? कहूँ तो नहीं खुली है यहाँ के कहाँ खुली है? कहूँ नहीं दिखाई देता है।